One fine day I was watching television and उस पे एक शो आ रहा था and I thought let's do something about it so gyoza बनाते हैं। सबसे पहले अपने Dough को नीट करके रख लेंगे एंड then अपने वेजिटेबल्स को एकदम फाइनली कट करना है। यहाँ पर मीट बहुत एक्सटेंसिवली यूज़ की जाती है बट मैं Paneer एंड मशरूम को यूज़ कर रहा हूँ। Heat your wok add oil and then आपके वेजीज यहाँ पे हमें दो चीज़ करनी है, एक तो इनका मॉइस्चर इवेपोरेट कर लेना है लाइटली कुक भी हो जाएँगे। और हाँ हम मीट यूज़ नहीं कर रहे तो मैंने सोचा थोड़ा फैट देते हैं Butter यूज़ करके। फिर अपने Dough को लेंगे, उसके छोटे छोटे पेड़े काटेंगे एंड then उसके पॉट स्टिकर्स रोल कर लेंगे। फिल your room temperature वाली Filling उसके अंदर। अगर आपसे शेप नहीं बन रही then let me know इसे बस बंद करना है, आप ट्रायंगल वाली शेप भी दे सकते हो। फाइनली हीट your pan या वोक उसके अंदर थोड़ा सा oil डालें एंड then अपने ग्योजास को थोड़ा सा नीचे से कलर आते ही कॉर्नस्लरी ऐड करनी है। Let it cook जैसी वो साइड्स छोड़ने लगे, वैसी एक plate low and then इसे निकाल लो। साथ ही मैंने सुपर इजी डिप एंड थोड़ा सा चिली oil बनाया था। ये ब्यूटीफुल विंग्स वाली शेप देते हैं, नीचे से क्रंची एंड अंदर से melt in mouth absolutely loved it.